Question number nine, if a train with a speed of sixty kilometre per hour, एक train आपको दी है, कितनी स्पीड है उसकी? सिक्सटी किलोमीटर पर आवर, ठीक है। स्पीड, स्पीड देखिए train की कितनी, sixty kilometre per hour. Crosses a pole in thirty seconds, एक पोल है उसको तीस सेकंड में क्रॉस कर देती है। ये पोल बना लेते हैं यहाँ पे, ये पोल है, इसको क्रॉस करने के लिए टाइम कितना लेती है? Thirty seconds. Okay, the length of the train is, train की लेंथ पूछी है आपको, सपोज कर लो लेंथ कितनी है train की, एक्स मीटर है, मैंने सपोज कर ली जो train की लेंथ कितनी है, एक्स मीटर है। तो आप मुझे बताओ जो train है उसने पोल क्रॉस करना है, पोल को क्रॉस करने के लिए train को कितना डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ेगा? यहाँ पे train मान लो उसके बिल्कुल फेस पे खड़ी है, पोल पे क्रॉस करना ही है बस उसने, क्रॉस करने के बाद train कुछ ऐसे खड़ी होएगी, क्रॉस करने के बाद train ऐसे खड़ी होगी, तो कितना डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ा train को? Train को अपनी लेंथ के बराबर डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ा। जितनी लंबी train है उतना ही वो डिस्टेंस ट्रेवल करेगी इस पोल को क्रॉस करने के लिए। तो डिस्टेंस कितना आया? एक्स मीटर। ओके, तो हमने, हम, आ, हमें डिस्टेंस निकालना है, ये एक्स ही निकालना है, length of speed, length of train. तो डिस्टेंस किसके बराबर होता है? स्पीड इंटू टाइम, फॉर्मूला लगा दो। डिस्टेंस एक्स है और स्पीड कितनी है आपकी, पर स्पीड आपकी किलोमीटर पर आवर में है, डिस्टेंस मीटर में है, टाइम सेकंड्स में है। तो पहले किलोमीटर पर आवर स्पीड को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करो। कैसे करोगे? सिक्सटी को किससे मल्टीप्लाई करोगे? फाइव बाई एटीन से। जब भी किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना है तो फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करो। अब काटो इसको, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, सिक्स टेन ज़ा सिक्सटी, तो कितना आया? Fifty upon three, fifty upon three metre per second. ठीक है, तो डिस्टेंस फॉर्मूले में डालो, डिस्टेंस एक्स है, स्पीड कितनी आई? फिफ्टी अपॉन थ्री और टाइम कितना है? थर्टी सेकेंड्स। ठीक है, थ्री से काटो, थ्री टेन ज़ा थर्टी, कितना आंसर आया? फाइव हंड्रेड। तो जो एक्स है मीन्स जो डिस्टेंस ट्रेवल किया वो कह लो, चाहे जो लेंथ ऑफ train है वो कितना आया? फाइव हंड्रेड मीटर। जो आपकी train है वो पाँच सौ मीटर लंबी है। फोर्थ ऑप्शन इसका आंसर आएगा।